देखो लगभग NIFTY 50 का एक जो स्टॉक है बहुत सस्ता मिला है। NIFTY 50 का मतलब बड़ी कंपनी है, अच्छी है, काफ़ी ज़्यादा सेफ्टी भी है वहाँ पर। सबसे पहले आप उसका इंट्रिंसिक वैल्यू देख लो। इंट्रिंसिक वैल्यू से आपको क्या पता चलेगा कि कंपनी का रियल वैल्यू क्या है। इंट्रिंसिक वैल्यू का मतलब होता है कि कंपनी का रियल वैल्यू क्या है। तो उसका रियल वैल्यू आपको बताया जा रहा है one thousand one hundred seventy five rupees. लेकिन इसका शेयर का प्राइस कहाँ है, तो इसका देखो करेंट मार्केट प्राइस, ये, ये जो आपको दिख रहा है ना, ये मार्केट प्राइस आपको दिखेगा यहाँ पर। तो ये स्टॉक जो है seven ninety nine rupees, seven hundred, eight hundred rupees के बीच में चलता है। और इसका शेयर का जो ये मतलब रियल वैल्यू है one thousand one hundred seventy five rupees का, मतलब ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ के आसपास तो जाने का कोशिश ज़रूरी करेगा। तो चार्ट के माध्यम से भी अगर आप देखोगे तो ये देखो, ये इंट्रिंसिक वैल्यू आपको बताया जा रहा है जो कि लगभग ये है, बहुत ज़्यादा ऊपर है। ये केवल अपने बुक वैल्यू से ही ऊपर चल रहा है, हालांकि कभी-कभी बीच-बीच में ये अपने बुक वैल्यू के पास भी आ जाता है। इस कंपनी का नाम है upl. तो ये है upl. देखोगे केमिकल फर्टिलाइज़र के लिए कंपनी काम करती है और लगभग येस्टरडे लास्ट वर्किंग डे में इनका एक टारगेट दिया गया है, एक टारगेट दिया गया है वो भी बारह सौ रुपये का। तो ये है यहाँ पर सी एल एस ए का मानना है कि one thousand one hundred rupees के आसपास ये स्टॉक जाएगा, आज नहीं पहले भी बताया गया, और इसका इंट्रिंसिक वैल्यू भी वहाँ का ही है। सी एल एस ए ने येस्टरडे ही टारगेट दिया है बारह सौ रुपये का, वो जो है मार्केट ओपन होने के बाद टेन ओ क्लॉक के आसपास आपको जो है खबर मार्केट में देखने को मिल जाएगा। कभी-कभी क्या होता है, कुछ ऐसे न्यूज़ होते हैं जो आने में थोड़ा बहुत लेट लगता है, लेकिन हाँ आज ज़रूर जाता है वो। कंपनी का थोड़ा बहुत अगर आप नंबर्स में फंडामेंटल देखेंगे तो इसका मार्केट कैप 61,000 का है, जो कि बहुत बड़ा नहीं है, मतलब 2-3 लाख करोड़ का नहीं है, लेकिन कंपनी ने काफ़ी अच्छा रिटर्न दे रखा है। साथ साथ में करंट मार्केट प्राइस भी कुछ ज़्यादा हाई नहीं दिख रहा, लेकिन इसका जो डिविडेंड है वो भी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है, one point two five percent के आस, to one point two five percent है, जो कि लगभग अच्छा है। बड़े-बड़े कंपनी में देखोगे तो उनका जो डिविडेंड होता है वो मतलब 1% से कम ही होता है, यहाँ पर आपको 1% से ज़्यादा देखने को मिल रहा। Return on capital employed, return on equity की बात कर लेते हैं तो वो भी लगभग थर्टीन परसेंट, फिफ्टीन परसेंट के थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता रहता है, तो ये चलेगा यहाँ पर। और कंपनी में मैं आपको बोलूँगा ऐसा कोई मतलब प्रॉब्लम है नहीं, बीच बीच में टेम्परेरी गिरावट होता है, जैसे कि सन फार्मा लगभग अपने हाई लेवल से बहुत ज़्यादा गिर चुका था और लगभग लुपिन भी गिर चुका था और भी बहुत सारे स्टॉक हैं जो गिर चुके थे, उसके बाद वो सारे स्टॉक जो है अपने लेवल पे जाना स्टार्ट कर दिए। तो ये बड़े कंपनी है, अच्छी कंपनी है, आप इसमें लगभग पैसा लगा के छोड़ दो लंबे समय में, कभी कोई तकलीफ नहीं होने वाली मतलब फ्यूचर में। जहाँ तक कंपनी की रिजल्ट की बात कर लेते हैं, यह है क्वार्टर रिजल्ट। तो लास्ट क्वार्टर में भी कंपनी ने अच्छा खासा प्रॉफिट किया था। अब देखना यह है कि अगले क्वार्टर में जो अभी रिसेंट में क्वार्टर रिजल्ट आने वाला है, वहाँ पर अगर कंपनी ने अच्छा रिजल्ट पेश किया तो एक हायर लेवल में जाता हुआ नजर आ जाएगा।